जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों आज मैं कुछ सामान्य ज्ञान की बातें आपको बताने जा रहा हूँ, जिससे प्रश्न कंफर्म है, आएंगे ही आएंगे, चाहे आप कक्षा छः, सात, आठ या नौ की तैयारी कर रहे हो आश्रम पद्धति विद्यालय के लिए। तो जैसा आप जानते हैं आपकी परीक्षा सत्ताईस मार्च को है, तो उसके लिए यह वीडियो काफ़ी बच्चों महत्वपूर्ण है। तो जो चीज़ें आपको नहीं आएंगी उसे ज़रूर आप कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा, और whatsapp ग्रुप बना हुआ है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। बच्चों पहला है, देखिए सभी लोग जानते हैं, लेकिन बस एक रिवीजन के तौर पर आगे जो है थोड़े से कठिन प्रश्न भी हैं। तो ये देखिए पंद्रह अगस्त सबको पता है कि हमारा देश जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था, इसीलिए हम लोग हर प्रत्येक वर्ष पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। गणतंत्र दिवस आपको पता है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा संविधान लागू हुआ था। देखिए कई बार पूछा जाता है कि गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है, ठीक है, तो उस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था और साथ में हमारे देश को गणतंत्र घोषित किया गया था, इसलिए प्रत्येक वर्ष जो है छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। गांधी जयंती आपको सबको पता है, गांधी जी का जन्मदिन रहा है, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था, ठीक है। और गांधी जी ने सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलकर हमारे देश को आज़ाद कराया था, इसीलिए प्रत्येक वर्ष जो है दो अक्टूबर को गांधी जयंती हम लोग मनाते हैं। और ये सब लोग जानते होंगे कि गांधी जी को हम लोग बापू, राष्ट्रपिता या महात्मा के नाम से भी उन्हें जाना जाता है। तो ये कभी निकनेम वाला भी आता है। इसमें देखिए राष्ट्रीय पर्व पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है तथा विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक आयोजित किया जाता है। अब बताइए राष्ट्रीय आपका पर्व कौन से हैं? तो राष्ट्रीय पर्व केवल बच्चों ये तीन हैं, याद रखिएगा। हमारे जो राष्ट्रीय पर्व हैं, हमारे राष्ट्रीय पर्व केवल तीन हैं, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती दो अक्टूबर। होली, दीपावली ये सब हमारे नहीं हैं, तो इसको आप ध्यान रखिए बच्चों, ठीक है। ये भी सवाल आता है। अब देखिए इससे सवाल अच्छे बनते हैं और आते हैं। हमारे राष्ट्रीय प्रतीक, अभी हमने देखा हमारे राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय प्रतीक को ध्यान से समझिएगा, इससे प्रश्न आने की संभावना है। हमारे देश के कुछ राष्ट्रीय चिन्ह हैं, इन्हें हम राष्ट्रीय प्रतीक कहते हैं। हमारे राष्ट्र की एकता की पहचान इन राष्ट्रीय चिन्हों से होती है, ठीक है। तो इसको आइए जानें कि क्या है ये। अब देखिए यहाँ पर आपका राष्ट्रीय प्रतीक क्या क्या है। तो पहला है हमारा राष्ट्रध्वज, आप जानते हैं इसे तिरंगा के नाम से भी जाना जाता है। इसमें तीन रंग होते हैं, ठीक है। सबसे ऊपर केसरिया रंग, बीच में सफ़ेद तथा सबसे नीचे हरा रंग होता है, ठीक है। और ध्वज के बीच में जो सफ़ेद वाले भाग में मध्य में आपको पता है चौबीस तीलियों वाला एक नीला चक्र होता है, तो उसका रंग क्या है, नीला है, ठीक है। राष्ट्रध्वज का हमें सम्मान करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, ठीक है। तो ये हमारा कर्तव्य है। अब देखिए सवाल ऊपर से भी बनेंगे और इससे भी बनते हैं।
केसरिया रंग किसका प्रतीक है? बलिदान का प्रतीक है। सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है। हरा रंग धरती की हरियाली का प्रतीक है, मतलब जो किसान है अनाज उगा रहे हैं तो हरियाली उसका ये प्रतीक है। चक्र जो है वो उन्नति और अग्रसर होने का प्रतीक है कि हम आगे बढ़ रहे हैं। भाई आप भी तो पढ़ाई कर रहे हैं, अपने ज्ञान को आगे बढ़ा रहे हैं, तरक्की करना चाह रहे हैं, ठीक है। अब देखिए राष्ट्रगान काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे नहीं जानते होंगे कि राष्ट्रगान को कितने सेकंड में गाना चाहिए, ठीक है। तो हमारा राष्ट्रगान क्या है? जनगण मन है। राष्ट्रगान को किसने लिखा था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था। और इसको गाने में कुल बावन सेकंड का समय लगता है, ठीक है। राष्ट्रगान के समय हमें सावधान की मुद्रा में खड़ा होना चाहिए और हमें राष्ट्रगान का सम्मान करना चाहिए, ठीक है। पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी को झंडा फहराने के बाद राष्ट्रगान गाया जाता है। तो ये आप देखिए अपने स्कूल में करते ही करते हैं, ठीक है। अब देखिए राष्ट्रगीत की बात आती है। राष्ट्रगीत जो है हमारा वो है बच्चों वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम, यह हमारा राष्ट्रगीत है। और ये जनगण मन जो है हमारा राष्ट्रगान है। तो इसमें कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान को लेकर। तो अब मेरे ख्याल से आप इसको नोट कर लिए होंगे, आपका कंफ्यूजन भी दूर हो गया होगा। अब देखिए चौथा है बच्चों राज चिन्ह। यह हमारा राज चिन्ह अशोक स्तंभ है। और अशोक स्तंभ कहाँ पर है बच्चों? वाराणसी के सारनाथ में है। आप जो देखते होंगे एक शेर की फ़ोटो नोट पे पैसों पे बनी रहती है ना, तो इसी अशोक स्तंभ में चार शेर अपने पीठ सटाए हुए हैं, एक आगे एक इसके ठीक पीछे, एक राइट एक लेफ्ट। तो कुल बच्चों चार शेर यहाँ होते हैं, उसी को लिया गया है अशोक स्तंभ को, ठीक है। आ, अपने आपने इसे सिक्के तथा रुपये में देखा ही होगा, ठीक है। ये हमारी राष्ट्रीय एकता की पहचान है। यदि हम एक रहेंगे तो हमारी राष्ट्रीय एकता भी सुरक्षित रहेगी। देखिए मुट्ठी बंद कर लीजिए, ताकत हो जाती है कि नहीं हो जाती है, ठीक है। अब देखिए राष्ट्र की एकता और सुरक्षा। हमारे देश की बहुत बड़ी स्थल सीमा है। देखिए स्थल सीमा जो है, भूमि जो है, ज़मीन जो है वो 15,500 किलोमीटर लंबी है। इसी तरह हमारी समुद्री सीमा जो है वो साढ़े सात हज़ार किलोमीटर लंबी है, ठीक है। अब देखिए भारत का नक्शा ऐसे है, फिर ऊपर ऐसे जाता है घूम के, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर इधर इधर। तो ये जो दूरी हम नापेंगे, ये हम दूरी जो पूरी नापेंगे, ये स्थल वाली दूरी हो गई। और जो समुद्र है हमारे पास इतने भाग में है, ठीक है, इतने भाग में समुद्र है, तो इसका जो है साढ़े सात हज़ार किलोमीटर लंबाई है। तो ये अंतर आप समझ गए होंगे कि स्थल सीमा की लंबाई क्या है और आपके समुद्री सीमा की लंबाई क्या है। अब देखिए भारत का राष्ट्रपति हमारे तीनों सेनाओं, थल सेना, जल सेना, वायु सेना। बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखिएगा इस समय हमारे देश की जो राष्ट्रपति वो कौन है। सिंपल ही प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है। तो ये कमेंट सेक्शन में ज़रा बताइएगा। और ये जो होते हैं हमारे राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति होते हैं।
ठीक है। रक्षा संबंधी कार्यों के लिए रक्षा मंत्रालय बना हुआ है, जिसके मुखिया जो हैं रक्षा मंत्री होते हैं। हमारी थल सेना, वायु सेना और नौसेना के लिए अलग-अलग सेनाध्यक्ष भी होते हैं। इसके मतलब हेड जो हैं एक अलग-अलग होते हैं। ये युद्ध के समय आपस में तालमेल बनाकर अपने अपने अधीन सेना को आदेश देते हैं कि भाई इस तरह से लड़ना है। और तीनों सेनाओं का जो मुख्यालय जो है, हेड हेडक्वार्टर जो है, राजधानी राजधानी नई दिल्ली में है बच्चों, ठीक है। अब ये देखिए साथ में देश के अंदर अशांति और असुरक्षा से निपटने के लिए पुलिस के साथ साथ केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सी आर पी एफ, ठीक है, ये होती है, तथा अन्य संगठन भी काम करते हैं। अब देखिए आपातकाल की घोषणा कौन करता है, तो हमारे राष्ट्रपति करते हैं। कब करते हैं? जब कोई बाहरी आक्रमण हो जाए, ठीक है, कोई हमारे देश बाहर से आक्रमण करते हैं या अंदर के ही लोग आपस में विद्रोह, किसी टेररिस्ट वगैरह या कुछ ही हो जाते हैं लोग, तो आपस में ही जब विद्रोह हो जाता है अंदर में, ठीक है, तो वहाँ पर राष्ट्रपति अपना आपातकाल घोषणा कर सकते हैं कि वहाँ भाई स्थिति संभालने की ज़रूरत है, ठीक है। आपातकाल के दौरान जो है राष्ट्र की सुरक्षा जो है सर्वोपरि होती है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। शांति के समय सेना तथा अन्य अर्धसैनिक बल जो है समाज की भलाई के लिए कामों में मदद करते हैं। जैसे देखते होंगे बाढ़ आ जाती है तो लोगों को बचाते हैं, ठीक है, सूखा आ गया तो वहाँ जाके कार्य करते हैं, ठीक है, तो इस तरह से वो कार्य करते हैं। तो बच्चों अब थोड़ा सा टॉपिक और है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। इसमें देखिए अब हम लोग भारतीय जो खिलाड़ी हैं उनके बारे में जान लें कि इस पे भी प्रश्न आता है कि पी आर श्रीजेश कौन सा खेल खेलते हैं, तो ये हॉकी प्लेयर हैं, ये आपके भारतीय नेशनल हॉकी टीम के क्या हैं, गोलकीपर हैं। दीपिका कुमारी आर्चरी, तीरंदाजी में इन्होंने काफ़ी मेडल्स जीते हैं हमारे देश के लिए, ठीक है, और इनके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। दीपिका कुमारी का जन्म जो है रांची में हुआ था, ठीक है, और इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीता था। तो ये तीरंदाजी थी, आर्चरी थी। शिवा थापा जो हैं भारतीय मुक्काबाज हैं, ये असम में जन्मे शिवा थापा भारत के सबसे युवा मुक्काबाज हैं जिन्होंने ओलंपिक में क्वालिफाई किया था। वहाँ जीत बेशक नहीं पाए, लेकिन उन्होंने भारत को वहाँ पर पहुँचाया था क्वालिफाइंग राउंड में। रानी रामपाल भारतीय महिला हॉकी टीम के कप्तान हैं। मुकेश डी सबसे कम उम्र के ये चेस ग्रैंड मास्टर हैं, ठीक है। जीव मिल्खा सिंह ये देखिए गोल्फ के प्लेयर हैं, भारत के नंबर वन गोल्फ प्लेयर भी हैं। विनेश फोगाट रेसलिंग, कुश्ती वगैरह आप जानते होंगे, इन्होंने 2018 में एशियन गेम्स जीते थे। तो ये जीके के पर्पज़ से ये वाले मैं आपको सवाल बता रहा हूँ। साइना नेहवाल ये देखिए बैडमिंटन 2012 ओलंपिक में रजत पदक जीता था। मीराबाई चानू सभी लोग जानते होंगे, ओलंपिक में रजत पदक जीता था भारोत्तोलन में, वेट लिफ्टिंग में, वजन उठाने में, ठीक है। लवलीना बरगोहेन मुक्केबाजी में टोक्यो ओलंपिक 2020 में ये कांस्य पदक जीती थी, असम की रहने वाली हैं, ठीक है। मैरी लीला राव ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी हैं, ठीक है। अभिनव बिंद्रा आप जानते होंगे इनके बारे में, बीजिंग ओलंपिक 2008 में अभिनव बिंद्रा द्वारा मीटर एयर राइफल में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। स्वर्ण पदक किसी व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत का पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक भी इन्हीं के अभिनव बिंद्रा के नाम है। तो शूटिंग हो गया, जो पिस्तल से हम लोग निशाना लगाते हैं वो हो गया। तो बच्चों आज का वीडियो यहीं मैं ख़त्म करता हूँ, इसको आप ज़रूर नोट डाउन कीजिएगा। Thank you, thank you very much.